NDRF के डीजी अतुल करवल इस वक्त एबीपी न्यूज़ के साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है. एनडीआरएफ हेडक्वार्टर से लगातार वॉच कर रहे हैं, क्या स्थिति है, सबसे पहले अपडेट.
काफ़ी हद तक काम पूरा हुआ है, लेकिन मुझे लगता है अभी जो बाकी कोचेज़ हैं उनमें बहुत ध्यान से हमको काम करना रहेगा कि लाइव विक्टिम कोई अंदर हो तो हम उसको नुकसान ना करें मेटल कार्ट के अंदर जाने में, रेस्क्यू करने के प्रोसेस में। तो आशा है कि आज शाम तक इसको हम मिलजुल के जितनी फोर्सेज हैं पूरा कर पाएंगे।
सर, अभी तक जो चैलेंजेस आप फेस कर रहे हैं और दूसरी बात यह है कि लूप होल्स क्या कुछ नज़र आ रहा है एनडीआरएफ, कहाँ, कैसे, किस वजह से हुआ?
ये तो रेलवे मिनिस्ट्री जो इंक्वायरी करेगी उसमें पता लगेगा, लेकिन जो उसका रिस्पांस था उसमें मुझे कोई कमी नहीं दिखती। हमारी टीम जैसे पास में थी तो सबसे पहले 1.25 घंटे में पहुंच गई। जो state disaster response force ODRAF है उड़ीसा की, वो बहुत काबिल है, हमारे बराबर की फोर्स है, वो बड़ी संख्या में है। जिस तरह चीफ सेक्रेटरी साहब, रेलवे बोर्ड के जो चेयरमैन हैं, मुझसे संपर्क में थे डायरेक्टली, तो रात भर ये कोऑर्डिनेशन इतना अच्छा रहा है कि मुझे लगता है रिस्पॉन्स में कोई हमको गैप्स अभी नहीं दिखते हैं। एक्सीडेंट कैसे हुआ है इंक्वायरी के बाद पता लगेगा।
3 ट्रेन थी या 2, क्योंकि ये स्थिति अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाई है. आप लोगों को जो वहाँ पर ग्राउंड जीरो पर हैं उनको क्या लगा?
हमने भी देखा है कि मीडिया रिपोर्टिंग में जो इनिशियल इन्फॉर्मेशन आई कि 3 ट्रेन्स होने की पॉसिबिलिटी है, लेकिन मेरा काम रहता है कि मैं जल्दी पहुंचूं और इफेक्टिव लोगों को वहां से ज़िंदा निकाल पाऊं। तो ये जो एक्चुअली फैक्ट्स हैं, कैसे हुआ, कब हुआ, ये इंक्वायरी में होगा।
ठीक है, कितनी टीम्स अभी तक वहाँ पर एनडीआरएफ की तरफ से गई?
9 टीमें वहाँ पे हमारी पहुँच गई हैं, कोई 300 रेस्क्यूज़ हैं और हम संपर्क में रहते हैं कि एडिशनल रिसोर्सेज की ज़रूरत हो तो हमको बताया जाए, लेकिन जितनी ज़रूरत लगती थी उससे अधिक टीमें वहाँ रिजर्व की तरह भी उपलब्ध कर दी गई हैं। तो हम पूरी तरह पूरी स्ट्रेंथ में वहाँ पे तैयार हैं और काम कर रहे हैं।
अनुमान के तौर पर और कितना वक्त लग सकता है?
मुझे लगता है कि आज के दिन में ये काम पूरा हो पाएगा।
बहुत शुक्रिया बात तो अतुल करवल हैं और कितनी टीमें गई हैं और क्या स्थिति है इस पर बातचीत कर रहे हैं.
जी।
आज पूरा दिन लग सकता है क्योंकि बड़ा रेल हादसा है और आज का पूरे दिन लग जाएगा एनडीआरएफ की टीम को वहां पर जाकर के सिचुएशन कंट्रोल करने में. इसके अलावा अगर मैं आपको तस्वीरें दिखा सकूं यहाँ एनडीआरएफ हेडक्वार्टर से, जहां पर अतुल करवल जो है वो मौजूद हैं और बातचीत कर रहे हैं और क्या सिचुएशन है इस पर, ये आपके सामने तस्वीरें हैं और ये लगातार यहाँ से वॉच किया जा रहा है. और ये आपको जहाँ train accident हुआ है, जो स्पॉट है, वो आपके सामने तस्वीरें जो है वो नज़र आ रही है, बहंगा train accident. और ये पूरा का पूरा जो एरिया है ये आप देख करके समझ सकते हैं. और ये शाम को जब हादसा हुआ उस वक्त क्या स्थिति थी वो आप यहाँ से देख करके समझ सकते हैं. और लगातार वॉच कर रहे हैं अतुल करवल और अगर ज़रूरत पड़ी तो यहाँ से टीमें क्या जाएंगी इस पर भी हमने बातचीत करने की कोशिश की है. लेकिन बहरहाल वहाँ जो टीमें मौजूद है वो तुरंत क्विक रिस्पॉन्ड करके काम कर रही है. कल शाम से ही जब से ये हादसा हुआ है और कितनी मशीनें इस्तेमाल की गई हैं, इन सब पर बातचीत कर रहे हैं. और ये मैं आपको दिखा दूं कि दूसरा मैप यहाँ पर जो है वो लगाया गया है और इस मैप को देख करके भी आप समझ सकते हैं कि वही ग्राफिक्स के ज़रिए, गूगल मैप के ज़रिए जो है वो यहाँ लगाया गया है कि बहंगा train accident जहाँ पर हुआ है, कितनी दूरी पर क्या है, ये सारी चीज़ें जो है वो यहाँ लगाया गया है. तो कुल मिलाकर वॉच यहीं से किया जा रहा है. अपने सहयोगी आदर्श नायर के साथ निधिश्री, ABP news, Delhi.